पुत्तर भारत का उत्रिष्ट सुपत इस्पेशलिटी आयुवेदिक आयसद्रामची किसाले चित्त को दहां में जुड़े और जुड़े निए अधायर से पूछा, यह मेरे माँ है, मैं भी माहुआर का महुद्र देखा, जो बीमार है, पैडवी, लिभा से, हाल से, उनको भी देखा और काफी लोग यहां पे एड्मिट भी थे, तो मैंने उन से मिला, उनको देखा, मैंने उनको पूछा कि भाई कैसी क्या कंडिश सबसे पहले बाद तो मैं अपने जीजा से ही पूछा तो उन्होंने काया कि उन्हीं भी फिर साथ चल दा है ठीक है तासी नीचे उतर के भी अगल बगल सब्देगा मैंने पूछा एकते बात जिवाए फिर मैंने जीजा जी से बात की तो उनको बहुत ही अराम मिला वो बारा से पांच हुए दिन से ही इनकी घड़गार और दवाईया काफी चलती थी जो लुमिलाइजर बगार थी तो वो दो ही तीन दिन में हटवा दिया था गुरू जी मेरी माँ भी है इनको भी थाइडाइड की प्रॉब्लम थी तो इनको भी जो है घुटने में भी दर्द था इनको भी मैंने यहीं पर पंचकर्म करवाया पंचकर्म में पंचकर्म में ऐसी चीजे है कि जो पूरी बोड़ी को डेटॉक्स कर देती है तो मुझे भी अच्छा लगा क्योंकि मेरी माँ को 150-160 हमेशा बीपी रहती थी दवाईया दिन पर दिन और भी ज्यादा जो है अले अच्छा काम होता है बहुत ही अच्छा होता है मैंने कई लोगों को देखा है कि बहुत लोग लग के आते हैं और यह समली के हाँ ते स्टैंड होके बिल्कुल खड़े होके जाते हैं मैंने अपने आखों से देखा है कर्म से और आगे दिख दवात्र वज़े से बहुत अच्छा रिस्पांस है मैं सबीर से कहना चाहता हूँ कि मैं बहुत देते हैं और यह नहीं कि प्रति ब्यक्ति अगर चाहा जो भी हो बीड़ भी हो चाहा जो भी हो मगर वो हर ब्यक्ति के लिए 20 से 25 मेंट आदा गंटा समय देते हैं बिल्कुल इतिरान से देखते हैं कोई चीज की हरबढ़ाहाट नहीं है सबसे बड़ी बास है रोगी को संतुष्ट करना आज की युग में अगर रोगी को आप संतुष्ट करिये तो आदा मज़े तो उनका एकते ही दूर हो जाता है जैसे अब हमारे पिता जी को गुरुदेव जी ने बोला भी था कि पांस दिन में आपको हम रिजर्ट देंगे आपको समझ में आने लगेगा तो मुझे पांस छे दिन में समझ में आने लगा था कि हां इनका रिस्पॉंस आ रहा है तभी मैं एक हप्ते यह रुका पांस दिन और इस्टा रुका पांस दिन उन्होंने गुरुदेव जी ने रोका था तो और भी अच्छे रिजर्ट मिला खासी में भी कंट्रोल है अब बलगम नहीं आ कि बहुती है मारा या और